संसकार धानी जबलपूर घटिया शहर है बीजेपी सांसद मेनका गांधी के इन शब्दों के बाद देश भर में उनकी आलूचना हो रही है वेटनेरी डॉक्टर विरोध कर रहे हैं तो अब जबलपूर की जनता और कॉंग्रिस नेता भी प्रकर विरोध में आ गए हैं बीजेपी सांसद वापूर्व के इंद्रिय मंत्री मेनका गांधी ने वेटनेरी डॉक्टर से बादचीत करते वक्त ना केवल डॉक्टर से बद्सलोकी की बल्कि जबलपूर के इतिहास पर भी सवाल खड़े गर दिये एसे में अब कॉंग्रेसी नेता भी जेपी नेता उसे सवाल करने लगे हैं कि मेनका गांधी पर चुप्पी क्यों इसी कड़ी में जबलपूर में कॉंग्रेस नेता सांसद राकेश सिंग से ये मांग कर रही है, वो मेनका गांदी पर शहर के लोगों से माफी मांगने के लिए दवाब बनाए लेकिन कॉंग्रेसी कारेकरता सांसद राकेश सिंग तक पहुँच पाते इससे पहले ही पुलिस ने कॉंग्रेस के प्रदेश सचिव सौरबनाटी शर्मा को उनके घर में ही नजर बंद कर दिया काफी देर बाद पुलिस ने उनको सिविल लाइन ठाने तक आने की इजादत दी इस बीच पुलिस और कारेकरताओं के बीच नोक जोक भी देखने को मिली करीब दो घंटे तक पुलिस और कारेकरताओं के बीच बहस चलती रही लेकिन कारे करता राकेश सिंग के बंगले तक ना पहुंच सके। तमाम वो प्रयास किये गए कि माननी सांसत से हम लोग की मुलाकात ना हो सके। हमको लगता है कि उन तक बात ना पहुंची होगी। इसलिए आज हम उन तक यह बात पहुंचाने जा रहे थे। कि यह जौलपुर शहर की जंता का अपमान है। जौलपुर शहर की अस्मता की जंग है। कि वे अपने द्वारा कहे गए शब्दों को वापस ले। वे इस शहर से माफी मांगे। नहीं तो भविश में जब भी कभी जौलपुर का नौजवान जौलपुर छोड़के नौकरी करने जाएगा। पढ़ने जाएगा। पढ़ने जाएगा कि तुम जौलपुर जैसे घटिया शहर से हो। लेकिन सांसर राके सिंग्जी इसमें मौनसादे हुएं। आज उनको हम लोग जगाने जा रहे थे। हमको यहाँ पर पुलिस बलके द्वारा रोका गया। पढ़ने जाएगा। पूर्व केंद्री मंत्री मेंद्का गांदी ने एक वेटनरी डॉक्टर से फोन पर बात करते हुए बेहद आपत्ती जनक टिप्पनी की थी मेनका गांधी का एक ओडियो भी सामने आया था जसमें वह डॉक्टर को भद्धी गाली देते हुए सुनाई दिये रही है इसी बात को लेकर अब देश भर में गुस्सा देखा जा रहा है देश के वेटनरी डॉक्टरों में भी नराजगी है तो पूर्व मंत्री और जबलपूर से बीजेपी विधायक अजे विश्नोई ने भी एक ट्वीट कर मेनका गांधी को बेहद घटिया महिला कहा था अब देखना ये होगा कि अनुशासन की बात करने वाली भारते जन्ता पार्टी अपनी ही पार्टी की महिला नेत्री पर कारवाई करती है या नहीं पंजाब केसरी के लिए जबलपूर से विवेक टिवारी की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद